हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई चैनल 24 करेट कीचन तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ 5 टाइप के सरबत प्रीमिक्स सबसे पहले हम बनाएंगे रस्तना सरबत प्रीमिक्स 100 ग्राम हमने शुगर लिया है, ग्रेनुलेटिट शुगर 2 TBSP हमने ग्लुकोन डी लिया है, पिन चॉप हमने शॉल्ट लिया है, फाप TSP, सिट्रिक एसिड 18 ड्रोप हमें चीए होंगे ओरेंज कलर और ओरेंज, 18 ड्रोप हम लेंगे ओरेंज एसेंस आप इसकी जगया इमल्सन का भी यूज कर सकते हैं अब मैं एक मिक्सर जार लूँगी और उसमें डाल दूँगी सुगर, ग्लुकोज, सॉल्ट और सिट्रिक एसिड इसी मैं 18 ड्रोप हमें कलर की डाल देती हूं और एसेंस डाल देती हूं अब हमें इसको चर्ण करना है और यह हमारा रस्तना प्री मिक्स है वो रेडी है अब हम रोज सर्वत का प्री मिक्स तयार करेंगे जिसके लिए माने 100 ग्राम है वो ग्रनुलिटेड सुगर ले ली है 2 TBSP, ग्लुकोण D, पिंच ओफ सॉल्ट और 140 TSP लिए हमाने सिट्रिक एसिड पिंक कलर चीएगा हमें 18 ड्रोप और रोज एसेंस इसकी जगे आप इमल्सन भी ले सकते हैं रोज का तो मैं एक मिक्सर जा रहा है वो ले लेती हूं और सब चीजों को इसके अंदर है वो डाल देती हूं सिट्रिक एसिड है वो क्रिस्टिलाइजेशन को रोकता है तो यह जरूरी है डालना 18 ड्रोप है वो मैं पिंक कलर डाल दिया है थोड़ा सा रोज एसेंस से वो डाल देती हूं और इन सब को चैन कर लेती हूं मैं फिर आगे आपको दिखाती हूं और यह हमारा रोज का प्री मिक्स है वो रेडी है कलर आप चाहो जितना डार कर सकते हो और कलर एड करके अब हम कच्ची केरी शर्बत का प्री मिक्स हो तयार करेंगे जिसके लिए मैंने 100 ग्राम ग्रेनलेटेट सुगर लेली है 2 टीबी एस्पी गुलकॉन डी यह मैंने 1-2 टीएस्पी लिए मैंने citric acid, 1-2 टीएस्पी लिए जीरा powder, 1-2 टीएस्पी लिए मैंने यह काला नमक और यह मेरे पास कच्ची केरी का इमल्सन है, जिसको मैं यूज करूँगी, 140 एस्पी में डालूँगी, इमल्सन, तो अब मैं एक मिक्सर जार ले लेती हूँ, उसमें सब चीजों को डाल दूँगी, यह बहुत ही टेंगी सा, जटपट तयार हो जाएगा, यदि आपके पास इमल्सन नहीं हो, तो आप कच्ची के रिए एसेंस और ग्रीन कलर है, वो यूज कर सकते हो, अब मैं इन सब को चैन कर लेती हूँ, यह हमारा कच्ची के रिए शर्बत प्री मिक्स रेडी है, अब हम पान शर्बत प्री मिक्स अब तयार करेंगे, जिसके लिए मैंने 100 ग्राम है, वो ग्रेनलोटेड सुगर ले लिए है, 2 टीबी एस्पी मैंने ग्लुकोंडी लिया है, पिंच अब सॉल्ट और थोड़ा सा ही हमेची वन एड़ टीएस्पी सिट्रिक एसिड और यह मेरे पास पान एसेंस है और ग्रीन कलर, आग पास इमल्सन हों तो आप वो यूज कर सकते हैं, तो अब मैं एक मिक्सर जार ले लेती हूँ, इसमें डाल दूँगी सुगर, ग्लुकोंडी, सिट्रिक एसिड और सॉल्ट, यदि आपके पास ड्राइ पान के पत्ते हैं, तो वो भी आप इसमें यूज कर सकते हैं, चार पान ड्रोप डालूँगी में पान एसेंस, और थोड़ा सा कलर, यह मेरे पास बड़ी वोटल है, आप यह छोटी छोटी वोटल्स भी मिलती है, उनको भी आप यूज कर सकते हैं, तब इन सब को कर लूँगी में ग्राइंड, और यह हमारा पान शर्वत का प्रेमिक्स रेडी है, पस इसको ठंडा पानी लो और ग्लास में डालो आपका सर्वत रेडी, अब हम काला खटा सर्वत का प्रेमिक्स है, वो रेडी करेंगे, जिसके लिए मैंने 100 ग्राम है, वो ग्रनेटेड सुगर ले लिए है, नहीं तो आप कलर और एक मिक्सर जार ले ले लेती हूँ, इसमें डाल देती हूं में सुगर, सिट्रिक एसिड, गुलकॉन डी, जीरा पाउडर, काला नमक, अब इन सब चीजों को हम मिक्सर में चर्ण कर लेंगे, काला खटा सर्वत्त्री मिक्सर वो रेडी है, मैं इसको एक बाउल में निकाल लेती हूं, अब मैं आपको इन सब का सर्वत्त बना के दिखाती हूं, अब कोई भी जड़नी में जाएं, ट्रेवलिंग में, इंस्टेंट आप सर्वत्त तयार कर सकते हैं, और ये एनर्जी ड्रिंक भी है, क्योंकि इसमें ग्लुकॉन डी है, वो मिक्स है, तो ये हमारे फाइब टाइब के सर्वत्त प्रिंक्स है, वो रेडी है, अब मैं आपको इनके सर्वत्त बना के दिखाती हूं, अब सबसे पहले मैं रस्त प्रिंक्स है, वो एक चमस डाल रही हूं, एक टेबल इस्पून जितना, इस में मैं डाल रही हूं काला फ़टा pre-mix यह हमारा पान pre-mix है बड़ा गलास हो तो आप ज़्यादा लो मेरे पास छोटए गलास है तो मैं एक एक चम्मस ले रही हूं यह हमारा कच्चा महिंगो pre-mix और यह हमारा रोज pre-mix मेरे पास आइस चिल्ड वोटर है मैं आपको मिक्स करके इनके कलर अवो दिखाती हूं करेंगे हम अच्छे से मिक्स और आप देख सकते हैं यह कितने अमेजिंग ब्यूटिफूल लग रहे हैं यह पीने में भी उतने ही टेस्टी हैं इसटेंट मेंमान आते हैं हाँ इनको इसटेंट भी बनाव और हो बाहर आप जर्नी में भी इनको ले जा सकते हैं किसी का यदि लाइट कलर आता है और आपको डार्क है तो यह लाइट पिंक आया है आप इसमें और भी ऍपास सिकते हैं से sido तो यह हमारे पांचो शर्बत प्रीमिक्स है वो तयार है इसके अलावा यदि आप नेचूरल सर्बत सीखना चाहते हैं तो मेरी लाइव रिकोड़ेड वीडियो है वो अवलेबल है तो आप मेरे से कॉंटेक्ट कर सकते हैं तो फ्रेंड्स आप चाहते हैं मैं नहीं नहीं वीडियो सी तरह आपके सामने लाओं तो आप मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वोचिंग